Hello friends, welcome back to Jashan's Creations. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत बढ़िया हैं, खुश हैं और हेल्दी हैं। तो फ्रेंड्स, ये है साड़ी, शिफॉन की साड़ी थी ये, जिसका मैंने रीयूज़ किया है और इससे मैं दो वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ। इसके प्लीट पोर्शन से मैंने बनाया है एक गरारा और इसका जो पल्लू पोर्शन है उससे फ्रॉक सूट कहें या पेप्लम कुर्ती कहें वो क्रिएट की है। स्क्रीन पर आपको पिक्चर्स नज़र आ रही हैं। और बाकी का जो बचा हुआ पोर्शन था इसका, जो कि प्लीट्स के ऊपर का प्लेन पोर्शन होता है और जो साड़ी की स्टार्टिंग में प्लेन पोर्शन होता है, उसमें से जो बचा हुआ फैब्रिक है उससे हम आज एक designer Dupatta क्रिएट करेंगे और लेस का यूज़ भी करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये है फैब्रिक, जो प्लीट्स का पोर्शन होता है उसके ऊपर प्लेन पोर्शन होता है, ये वो वाला फैब्रिक है, इसको यूज़ करेंगे। उसके साथ ही हम लेस को भी यूज़ करेंगे, जो हमारी बची हुई लेस है ना, इसका हम यूज़ करेंगे, बट ये सारी यूज़ नहीं होगी। मैं मेजरमेंट बताती हूँ कि हम इसमें से कितना यूज़ करेंगे। हम दुपट्टे जितना ही यूज़ करेंगे। यहाँ तक हो गया हमारा डेढ़ मीटर, इंची टेप डेढ़ मीटर का होता है, उसके आगे फिफ्टी सेंटीमीटर और लिया तो टू मीटर्स हो गया, आगे ट्वेंटी सेंटीमीटर और ले रही हूँ तो ये सवा दो मीटर का दुपट्टा रेडी हो जाएगा हमारा। तो हम टू मीटर्स एंड ट्वेंटी सेंटीमीटर्स पर इसको कट कर लेंगे, बाकी अलग कर देंगे हम लेस को। अब इतनी ही लेस हमारी यूज़ होएगी और इतना लंबा दुपट्टा बनेगा। अब फैब्रिक जो है उसको हमने डबल फोल्ड कर लेना है इस तरह से और इसके सेंटर से हम कट लगा लेंगे। एक्चुअली हम इस पूरे फैब्रिक के दो पीस बना लेंगे लेंथ वाइज, इस तरह से पूरा इसको हमने इक्वली जो है मिलाते हुए कट कर लेना है और दो पीसेस में सेपरेट कर लेना है कट करके। अब जो है इसके दो एजेस लेने हैं हमने और दो एजेस को ज्वाइन कर लेना है। इस तरह से रखेंगे, स्टिच लगाएंगे। स्टिच लगाने के बाद इसको ऐसे करके हम डबल फोल्ड भी करेंगे ताकि ये जो इसकी फिनिशिंग से सिलाई आए बुरी ना लगे फिनिशिंग के बाद। और उसके बाद थ्री साइड पर हम इसके पीको करेंगे, एक साइड छोड़ देंगे। एक तो ये वाली साइड छोटी दोनों साइड की एजेस और एक लंबी वाली साइड पे हम पीको कर लेंगे पूरे में। पीको अगर नहीं है आपके पास ऑप्शन करने का तो आप ऐसे डबल फोल्ड कर कर भी सिलाई लगा सकती हैं, ये भी अच्छा लगता है, लेकिन बारीक लगानी है। उसके बाद ये देखिए पीको कर ली है मैंने, ये दोनों एजेस किए हैं पहले तो, उसके बाद जो लंबी वाली साइड है हमारी वो तो तीन साइड हमने इसकी पीको की है। पीको करने के बाद ये जो सेंटर की स्टिच है ये भी फिनिशिंग के साथ रेडी हो गई है। अब हम इसकी लेस को रेडी करेंगे। के लिए हमने ये स्ट्रिप ले ली है। इस ये जो है इसकी लेंथ विड्थ जो है हमारी लेस की लेंथ विड्थ से बस एक एक इंच ज़्यादा है।
ऐसे रख लिया सीधी साइड हमने लेस को भी और स्ट्रिप को भी हाफ इंच के मार्जिन पर रखते हुए सीधी तरफ ऐसे सिलाई लगानी है लेस को आगे बढ़ाते हुए, बाद में ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए सिलाई लगा ली है मैंने और सिलाई लगा के इस तरीके से फोल्ड होगा अंदर की साइड। उसके बाद क्या किया है कि स्ट्रिप की इस तरफ मैंने एक निशान लगाया है, जो कि हाँ जहाँ हमारी एंड हो रही है ना लेस, वहाँ वहाँ निशान लगाया, क्योंकि यहाँ पर हमारा फैब्रिक ऐड होगा। उसके बाद ये कुछ इसमें मार्क्स लगाए हैं मैंने, ये कैसे लगाए हैं देखिए, पहले तो मैंने इसको पूरा एक हाफ किया इस तरह से और हाफ करने के बाद एक मार्क लगा लिया यहाँ पर, ये देखिए हाफ का मार्क हो गया। उसके बाद फिर से हाफ किया और इस तरफ भी मार्क लगाया, अंदर की साइड भी मार्क लगाया है। उसके बाद एक बार और इसको हाफ करके इसी तरीके से ऐसे भी कुछ मार्क्स लगाए हैं। ये क्यों लगाए हैं, जब हम इसमें फैब्रिक अटैच करेंगे दूसरा वाला शिफॉन का, तो इक्वल हमारी प्लीट्स आनी चाहिए, फैब्रिक इक्वली डिस्ट्रीब्यूट होना चाहिए और सेम ही मार्किंग हम इस फैब्रिक पर भी करेंगे। पहले हाफ करेंगे फिर से हाफ, और जितनी बार हमने ना जो लेस है स्ट्रिप उसमें निशान लगाए हैं उतने ही निशान इस पर लगाने हैं, तभी तो है जो है हमारी फैब्रिक इक्वली उसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूट होगी लेस के ऊपर। तो ये मार्क्स लग गए हमारे। अब इसको अटैच कैसे करना है, ऐसे रखनी है हमने, जो स्ट्रिप है हमारी सीधी है ना, ये देखिए साइड सीधी साइड, इसको पलटा और इसके ऊपर इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हमने सीधा रखना है, क्योंकि ये देखिए ऐसे मुड़ के सीधा हो जाएगा ना ये, तो उल्टी तरफ लेस की सीधी साइड ऐसे रखते हुए हमने प्लीट्स बनानी है। पहला मार्क ऐसे मिलाएंगे, प्लीट्स डालेंगे और यहाँ से हमने हाफ इंच छोड़ देना है स्टार्टिंग से। उसके बाद नेक्स्ट मार्क को लगाएंगे, देखेंगे शिफॉन के फैब्रिक का भी सेकंड मार्क जो है मिलाएंगे, प्लीट्स डाल देंगे। ऐसे ही करते हुए हमने पूरी की पूरी फ्रिल जो है तैयार कर लेनी है इस तरह से। ये देखिए ये पूरा हमने फ्रिल्स बना ली हैं इसके ऊपर इस तरह। अब हम इसको जो है फिनिश करेंगे। फिनिश करने के लिए ऐसे अंदर की साइड फोल्ड करना है और ऊपर सिलाई लगानी है, लेकिन कॉर्नर्स भी फिनिश करने हैं तो उनको भी हाफ हाफ इंच जो छोड़ा था ना हमने, उसको अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर जो है कॉर्नर पर सिलाई लगाते हुए पूरी की पूरी जो है लेस को रेडी कर लेंगे। यहाँ से भी एज को अंदर फोल्ड करेंगे और सिलाई लगा देंगे। ये मैं मशीन पर भी आपको अभी बताती हूँ कि कैसे लगाना है इसको। ये देखिए इस तरह से फोल्ड करके और अंदर की साइड प्लीट्स को करके, तो जो भी मतलब हमारा रफ पोर्शन है ना, इस तरह से हम सिलाई लगा देंगे। ये देखिए बिल्कुल कॉर्नर से रखते हुए ना हमने स्टिच कर लेना है इसको। और जो भी हमारा फैब्रिक फ्रिल वाला है अंदर की साइड करते हुए ना ऊपर से हमने लेस को कॉर्नर पे रखते हुए सिलाई लगा लेनी है इसको और सारी जो है फिनिश कर लेनी है दुपट्टे को हमने। अब एंड में भी सेम वैसे ही जैसे स्टार्टिंग में किया था, एज को हाफ इंचेस जो रखा था ना हमने एक्स्ट्रा अंदर की साइड करके स्टिच इस तरह से लगा लेनी है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ रेडी हुआ है ये दुपट्टा। इस तरीके से ये हमारा फ्रिल वाला दुपट्टा बनेगा। तो ये पूरा कंप्लीट हो गया है। मैं इसका फाइनल लुक दिखाती हूँ आपको।
और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड कमेंट करिएगा। आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। ये मेरी ड्रेस का फाइनल लुक है। ये मैंने जो गरारा सूट बनाया है एंड फ्रॉक सूट, और अभी मैं इसके साथ दुपट्टा भी आपको लेके दिखाती हूँ। तो ये पूरा अब कंप्लीट हो चुका है। ये तीसरी वीडियो है इसकी जिसमें हमने दुपट्टा भी रेडी किया है। तो ये देखिए फाइनल लुक इसका। तो चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए आइडिया के साथ। Till then take care, bye bye and enjoy the video.